सभी का हमारे चैनल पर स्वागत है और ज़रूर आप सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन में प्रेस कर दीजिएगा। वन लाख स्टॉक पोर्टफोलियो अगर आपने नहीं देखा ज़रूर देख लीजिए और अपने सुझाव भी दीजिएगा कमेंट सेक्शन में। और बजट पेश हो चुका है और बजट में कुछ सेक्टर्स बहुत ज़बरदस्त प्रभावित होने वाले हैं और उन्हीं में से एक सेक्टर ऐसा है जो है केमिकल एंड फर्टिलाइज़र के, क्योंकि गवर्नमेंट चाह रही है कि जो किसान हैं उनकी आय दोगुनी हो और दोगुनी हो तो किस प्रकार से दोगुनी हो, वो कोई फसल डबल तो हो नहीं सकती, फसल तो वही होगी जो उगती आई है, जिसका सीज़न होता है। लेकिन गवर्नमेंट क्या चाह रही है कि जो किसान हैं जब वो खेती करें तो वो लोन ना लें, और लोन ले तो ब्याज मुक्त लोन हो। हालांकि उसका पूरा फोकस है गवर्नमेंट का कि लोन बिल्कुल भी ना लें और जो बीज, खाद, केमिकल्स जो छिड़काव के लिए उनको पैसे की ज़रूरत होती है बेसिक, जिसके लिए वो लोन लेते हैं खेती करने के लिए, वो ना लें और वो खुद से बीज और जो खाद है ऑर्गेनिक वो खुद तैयार करें अपने खेतों के लिए, अपनी फसलों के लिए। तो अगर गवर्नमेंट किसानों को ये समझाने में कामयाब हो गई तो जब किसानों का पैसा ज़्यादा लगेगा ही नहीं, वो लोन लेंगे ही नहीं, तो इसको बोलते हैं ज़ीरो फार्मिंग, और शुद्ध उनको जो है मुनाफा होगा तो उनकी आय ऑफ कोर्स डबल होगी। इस तरीके से हमारी सरकार सोच रही है। लेकिन सरकार जो सोच रही है उसमें से कौन सी कंपनियां प्रभावित होने वाली, जब किसान खाद, यूरिया, फसलों को उगाने वाली फसलों, केमिकल छिड़काव वाली केमिकल्स जब लेगी ही नहीं तो उनके नेट सेल्स पे, उनके नेट प्रॉफिट पे, उनके मार्जिन पे बहुत बड़ा प्रभाव होने वाला है। इस वजह से 5 जुलाई को जब बजट पेश हो रहा था तो केमिकल एंड फर्टिलाइज़र की बहुत सारी कंपनियां उस सेक्टर की डाउन हुई और उनमें से चाहे आप मद्रास फर्टिलाइज़र ले लें, वो भी 12-13% टूट चुकी थी, और गुजरात नर्मदा वैली फर्टिलाइज़र भी उस दिन 5% के आसपास इसमें गिरावट देखी गई थी, जो कि एक ज़बरदस्त दिग्गज कंपनी है। तो GNFC के बारे में हम आज बात करेंगे कि वर्तमान इसके डेटा कैसे हैं और क्या स्टॉक प्राइस है। आ, हाँ, पहले हम बैलेंस शीट से चलते हैं। देखिए यहाँ पे इनके पास टोटल जो कर्ज है 207, यानी कि चलो समझ में आता है कि बहुत कम है जिस हिसाब से कंपनी की बिजनेस है। और टोटल एसेट्स जो है इनके 5205 करोड़ की है। हम डिटेल्स में देखेंगे इनके फाइनेंशियल रिजल्ट्स। और मार्केट कैपिटल है 3733 करोड़ का रह गया है और अर्निंग पर शेयर है 47.69, पी कितना सस्ता है 5.04, जबकि इंडस्ट्री 11.43 का। बुक वैल्यू इसकी 321 है, बुक वैल्यू से काफ़ी नीचे है स्टॉक प्राइस, अभी हम बताएंगे। फेस वैल्यू 10 की है अभी भी और डिलीवरी इसकी 36% के आसपास है।
हाँ, दो सौ चालीस रुपये बी एस सी पे इसका जो भाव ट्रेड हुआ पाँच जुलाई को, आज है सात जुलाई, आज मार्केट बंद है, आज संडे है। तेरह रुपये उस दिन डाउन हुआ था और जो फिफ्टी वीक लो बनाया था दो सौ बत्तीस और चार सौ छाछठ इसका हाई था साल का, तो आधा हो चुका है समझिए कि इसका स्टॉक प्राइस। तो काफ़ी गिरावट इसमें लगातार आ चुकी है एक साल के अंदर ही। अगर हम क्वार्टर फोर के देखते हैं दिसंबर अठारह से मार्च उन्नीस में, तो जहां नेट सेल्स दिसंबर अठारह में थी बारह सौ उन्नीस करोड़ की, वहीं मार्च उन्नीस में हो गई चौदह सौ तीस करोड़ की, यानी seventeen point three seven percent की अपसाइड है। नेट प्रॉफिट में यहाँ पे जहाँ दिसंबर अठारह में थी एक सौ पैंसठ करोड़ की, वहीं मार्च उन्नीस में रह गई घट के 93 करोड़ के आसपास, जो कि 43.52% की डाउन साइड है। और मार्जिन, चलिए मार्जिन बराबर है 0.77% के आसपास है, ये अच्छी चीज़ है। और अगर हम ईयर ऑन ईयर मानी मार्च 18 से मार्च 19 में कंपेयर करते हैं तो नेट सेल्स जहां सत्रह सौ चौंसठ करोड़ की थी मार्च 18 में, वही मार्च 19 में हो गई 1430 करोड़ की, यानी अठारह दशमलव नौ शून्य परसेंट की डाउन साइड है। और नेट प्रॉफिट में भी यहाँ जहाँ मार्च 18 में थी 328 करोड़ की, वहीं मार्च 19 में हो गई 93 की, यानी 71.55% की डाउन साइड है। और मार्जिन में भी यहाँ पे 19.38% की डाउन साइड है। और अगर हम रिटर्न देखते हैं वर्तमान स्थिति, तो 10 सालों में सिर्फ रह गया है एक सौ तिरपन परसेंट के रिटर्न, और 5 सालों में एक सौ चौदह परसेंट के रिटर्न, 4 सालों में दो सौ छियानवे यानी तीन सौ परसेंट के आसपास अभी भी शानदार है। 3 सालों में 48% के रिटर्न दिखा रहे हैं, लेकिन 2 साल, 1 साल, year till date, 6 month, 3 months, 1 month, हाँ 1 वीक में 3% की जो है, आ, ग्रीन यानी रिटर्न दिखा रहे हैं, लेकिन 2 सालों से लगातार लगातार गिरावट है, जिसका भी पैसा जिसने भी लगाया 2 सालों के पहले उनको काफ़ी लॉस हो रहा है। तो रिटर्न भी अब कुछ खास नहीं रह गए हैं 2 सालों से। और शेयर होल्डिंग पैटर्न में यहाँ पे 51.8% है प्रमोटर्स के पास, और लाइफ इंश्योरेंस की भी ज़बरदस्त होल्डिंग है 7.59% के। इसमें 157 एफ I I's हैं और mutual funds के भी 15 स्कीम्स में पैसे लगा रखे हैं, इंडिविजुअल हैं 23% के आसपास। तो मुझे ऐसा लगता है कि आने वाले समय में कहीं ऐसा ना हो कि गवर्नमेंट के कारण जिस प्रकार से वो किसानों से रिलेटेड बहुत कुछ कर रही है, तो इन ऐसी कंपनियां प्रभावित हो पाएँ। तो ध्यान देना होगा हमें, आगे आने वाले समय में भी नज़र बनाए रखेंगे और हमेशा सावधानी से कुछ ऐसे सेक्टर्स में, कुछ ऐसे स्टॉक्स में निवेश करें जो गवर्नमेंट के द्वारा बहुत ज़्यादा प्रभावित होती है। दोस्तों, मैं अपना वीडियो यहीं वाइंड अप करूंगा। Thank you for watching this video.